हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। जी हाँ, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पुष्प की संरचना के बारे में। जी हाँ, इस वीडियो में हम आपको विस्तार पूर्वक पहले चित्र के माध्यम से समझाएंगे, फिर आपको लिखना बताएंगे कि आप पुष्प की संरचना के बारे में कैसे लिखेंगे। तो ये है पुष्प की संरचना का चित्र। अब हम इसके सबसे पहले इसके आपको भाग बताते हैं, किस भाग को क्या कहते हैं। तो आप देखिए, जो नीचे वाला भाग है जिससे हम पुष्प को पकड़ते हैं उसे बोलते हैं पुष्पवृंत। इसके ऊपर वाला भाग होता है पुष्पासन, यानी कि आसन, यानी कि जो पुष्प के चार भाग होते हैं, चारों भाग इसी के ऊपर स्थित होते हैं, इसीलिए इसे बोलते हैं पुष्पासन। फिर अगला भाग है बाह्य दल, यानी कि जो ये हरा हरा भाग आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला भाग, ये इसमें हमने दो बनाए हैं, दो होते हैं, चार होते हैं, पांच भी हो सकते हैं। अगर एक है तो इसे बोलेंगे बाह्य दल, अगर दो तीन चार समूह के रूप में अगर बोलेंगे तो बोलेंगे बाह्य दल पुंज। अगर जैसे एक है तो इसे हमने लिखा है बाह्य दल, अगर यहाँ पर दो हैं और तीन भी हो सकते हैं, चार भी होते हैं, अगर इनको मिला के बोलेंगे समूह के रूप में तो उसे कहेंगे बाह्य दल पुंज। फिर अगला भाग है ये रंगीन वाला भाग, इसे बोलते हैं दल। एक है तो इसे बोलेंगे दल, अगर इन तीनों को मिला के बोलेंगे तो बोलेंगे दल पुंज। फिर ये वाला आपको भाग दिखाई दे रहा है, इसे बोलते हैं पुमंग। क्या बोलते हैं? पुमंग। अगर एक है तो बोलेंगे इसे पुंकेसर। क्या बोलेंगे? पुंकेसर। यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच हमने यहाँ पर पुंकेसर बनाए हैं। इसके समूह को अगर बोलेंगे एक साथ तो बोलेंगे पुमंग। जो बीच वाला भाग है इसे बोलते हैं जायांग। क्या बोलते हैं? जायांग। ये पुष्प का मादा भाग होता है, जो पुमंग होता है ये पुष्प का नर भाग होता है। जो आवृतबीजी पौधे होते हैं उसमें नर और मादा जननांग पुष्प में स्थित होते हैं। कहाँ स्थित होते हैं? जो पुष्प होता है उसी में मेल फीमेल दोनों स्थित होते हैं। आपको हमने चित्र में दिखाया कि ये वाला भाग है इसे बोलते हैं पुमंग, ये वाला भाग इसे बोलते हैं जायांग। जो पुष्प होते हैं इसके कितने भाग होते हैं? चार भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? चार भाग होते हैं। बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जायांग। ये हमने लिखा है, ये है आपका बाह्य दलपुंज। ये वाला रंगीन वाला भाग है इसे बोलते हैं दलपुंज, और ये वाला जो भाग है इसे बोलते हैं पुमंग, और इस वाले भाग को बोलते हैं जायांग। जो पुमंग होता है पुष्प का नर भाग, जो पुमंग होते हैं पुष्प का नर भाग, इसके भी तीन भाग होते हैं, परागकोश, परागकण और परागनलिका। ये वाला भाग है इसे बोलते हैं परागनलिका। ये आपको उभरा हुआ भाग दिखाई दे रहा है इसे बोलते हैं परागकोश, और इसी के अंदर होते हैं परागकण।
और जो स्त्री केसर भाग होता है जायांग, यानी कि पुष्प का मादा भाग होता है जायांग, इसे बोलते हैं स्त्री केसर। इसके भी तीन भाग होते हैं, वर्तिका, वर्तिकाग्र और अंडाशय, यानी कि जो ऊपर वाला भाग है उसे बोलते हैं वर्तिकाग्र, ये वाला भाग इसे बोलते हैं वर्तिका, और यहाँ पर इसे, इस वाले भाग को क्या बोलते हैं, अंडाशय। तो मैंने आपको बता दिया है कि पुष्प के कितने भाग होते हैं, इस वीडियो में हमने आपको बता दिया है। हम आपको फिर से रिपीट किए देते हैं। जो ये निचला भाग होता है जिससे पुष्प को पकड़ते हैं इसे बोलते हैं पुष्पवृंत। इसके ऊपर वाला भाग होता है पुष्पासन, जिसपे पुष्प के चारों भाग स्थित होते हैं। ये वाला भाग होता है जिसे बोलते हैं बाह्यदल। एक है तो बाह्यदल, अगर यहाँ पर यहाँ पर दो हैं, तीन, चार होते हैं, इस समूह को अगर बोलेंगे तो बोलेंगे बाह्यदल पुंज। ये एक रंगीन वाला भाग दिखाई दे रहा है, इसे बोलते हैं दल। अगर समूह के रूप में बोलेंगे तो इन्हें बोलेंगे दल पुंज। ये वाला भाग होता है, इसे बोलते हैं पुमंग। क्या बोलते हैं? पुमंग। अगर एक हो है तो उसे बोलेंगे पुंकेसर, अगर समूह के रूप में बोलेंगे तो बोलेंगे पुमंग। ये पुष्प का नर भाग होता है। ये जो बीच वाला भाग इसे बोलते हैं जायांग, ये पुष्प का मादा भाग होता है। जो पुमंग होता है इसके तीन भाग होते हैं, परागकोश, परागकण और परागनलिका। जो स्त्री केसर होती है जायांग, इसके भी तीन भाग होते हैं, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। अब हम आपको बताएंगे कि आप पुष्प की संरचना के विषय में परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। तो लिखेंगे, आवृत बीजी पौधों में नर तथा मादा जननांग पुष्पों में ही स्थित होते हैं। पुष्प के चार भाग होते हैं। नंबर एक बाह्य दलपुंज, नंबर दो दलपुंज, नंबर तीन पुमंग, नंबर चार जायांग। इन भागों को अभी हमने पुष्प में आपको बता दिया है कि चारों भाग कहाँ पर स्थित हैं। अब हेडिंग डालेंगे बाह्य दलपुंज। इसमें लिखेंगे बाह्य दलपुंज पुष्प को सुरक्षा प्रदान करता है, यानी कि जो बाह्य दलपुंज है ये पुष्प को सुरक्षा प्रदान करता है और कलिका अवस्था में पोषण प्रदान करता है। यानी कि जब पुष्प कलिका अवस्था में होता है तो बाह्य दलपुंज उसे पोषण प्रदान करता है और क्या करता है, पुष्प की सुरक्षा करता है। नंबर दो दलपुंज, ये रंगीन होते हैं तथा परागण की क्रिया के लिए कीटों को आकर्षित करते हैं। जो दलपुंज होते हैं ये रंगीन होते हैं और परागण की क्रिया के लिए कीटों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। नंबर तीन डालेंगे पुमंग, यह पुष्प का नर भाग होता है। इसकी प्रत्येक इकाई को पुंकेसर कहते हैं। पुंकेसर का अगला फूला हुआ भाग परागकोश होता है। परागकोश के अंदर परागकण होते हैं। पुंकेसर प्रत्यक्ष रूप में जनन क्रिया में भाग लेते हैं। यानी कि तीसरा पुष्प का भाग होता है पुमंग, ये पुष्प का नर भाग होता है। इसकी प्रत्येक इकाई को क्या कहते हैं, पुंकेसर कहते हैं। पुंकेसर का अगला फूला हुआ भाग परागकोश होता है।
परागकोश के अंदर परागकण होते हैं। पुंकेसर प्रत्यक्ष रूप से जनन क्रिया में भाग लेते हैं। नंबर चार, जायांग। इसमें लिखेंगे ये पुष्प का मादा भाग होता है। इसकी प्रत्येक इकाई को स्त्री केसर कहते हैं। स्त्री केसर का निचला फूला हुआ भाग अंडाशय होता है। जायांग को आवश्यक चक्र कहते हैं क्योंकि ये प्रत्यक्ष रूप से जनन क्रिया में भाग लेते हैं। यानी कि जो जायांग होता है पुष्प का मादा भाग होता है, इसकी प्रत्येक इकाई को क्या कहते हैं? स्त्री केसर कहते हैं। स्त्री केसर का निचला फूला हुआ भाग अंडाशय होता है। जायांग को आवश्यक चक्र कहते हैं क्योंकि यह प्रत्यक्ष रूप से जनन क्रिया में भाग लेते हैं। तो इस वीडियो में हमने आपको पहले पुष्प की संरचना के बारे में चित्र के माध्यम से आपको बताया, फिर हमने आपको लिखकर भी समझाया कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।